Welcome to my channel friends. आज मैं आपको मेरी इंडोर areca palm के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। areca palm जो होते हैं, इंडोर और आउटडोर दोनों जगह में बहुत अच्छी तरह से होते हैं। और इसमें एक गोल्डन येलो आते हैं, एक ग्रीन कलर के भी आते हैं। ये वाली indoor plants जो areca palm है, एक ग्रीन वैरायटी के अंदर पड़ते हैं और देखभाल करना बहुत ही इजी है। ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है। इसके लीव्स है, नया लीव्स। areca palm जब आप घर में रखते हो तो ये देखना पड़ते हैं, इसमें थोड़ा सा लाइट भी आते हो और एयर सर्कुलेशन भी थोड़ी अच्छी तरह से आते हो, नहीं तो ये जो पत्ते के अंदर जो टिप्स आपको दिखाई दे रहा है ये सूख जाते हैं। ये देखिए, इसकी नया जो सूट लीव्स की वो आ रहा है। तो ऐसे ही आप समझेंगे आपके प्लांट्स हेल्दी है। मैं आज आपको बताना चाहती हूँ मैं इसको कैसे देखभाल करती हूँ जिससे कि ये प्लांट्स बहुत ही हेल्दी ग्रो हो रहा है और ये हमारी ऑक्सीजन भी देते हैं। indoor plants अगर घर में रहे दो चार तो आपको भी अच्छा लगेंगे और प्लांट्स भी ऐसे ही हेल्दी ग्रो होते हैं, आपको बाहर नहीं जाना पड़ेगा देखने में। मैं इसको सॉइल दिखा रही हूँ। आज ही मैं इसमें पानी दिया है। areca palm अगर आपके पास है तो पानी आप कम ही देने के प्रयास करें और इसकी सॉइल बिल्कुल आ, मतलब ड्राई होना चाहिए, नहीं तो उसके बाद पानी देना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत कम पानी लेता है। अगर पानी ठहर जाए तो इसकी जो रूट्स है वो गल सकते हैं और लीव्स भी डैमेज हो सकते हैं। इसमें फर्टिलाइज़र की इतना बड़ी बात नहीं होते। अगर आप देना चाहे तो मंथली एक बार आप लीकर जैसे चाय का लीकर या कॉफ़ी का लीकर आप दे सकते हैं। जैसे मैंने ये देखे आधा टीस्पून ऐसे कॉफ़ी का लीकर दे रही हूँ, नहीं तो आप एक एक जैसे मग है, आप छोटा सा मग के एक कप के जैसे आप चाय का लीकर भी आप डाल सकते हो।
फर्टिलाइज़र के रूप में ये बहुत अच्छे होते हैं। और इसकी जो सॉइल आपको बनाना है, सॉइल में थोड़ा सा सैंडी सॉइल में इससे अच्छा रहता है। इसके लिए थोड़ा मतलब twenty five percent cocopeat, twenty five percent ऐसे सैंडी सॉइल ले लीजिए और कुछ कोको नीम खली और वर्मी कंपोस्ट से आप बना सकते हैं। आप एक बात ख्याल रखना चाहिए, इसकी जो जब भी आप देखेंगे इसकी नोट सॉइल के ऊपर होना चाहिए, नहीं तो ये अगर नोट अगर सॉइल के नीचे रह जाए तो इसके लिए अच्छा नहीं रहते हैं, प्रोपगेशन के लिए भी ये ठीक रहते हैं। और भी मैं एक दिखा रही हूँ, ये देख लीजिए, ये भी बहुत अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है। इंडोर प्लांट्स के एक ही बात आप ख्याल रखना ज़रूरी होता है, वो है थोड़ा इनडायरेक्ट सनलाइट और थोड़ा सा कम पानी और एयर सर्कुलेशन अगर ठीक रहे तो बहुत अच्छी तरह से ये सभी इंडोर प्लांट्स अच्छी तरह से ग्रो होते हैं। ऐसे ही आप अपना प्लांट्स को देखभाल करें तो बहुत अच्छे रहेंगे।